1920 में अचानक भारत की तमाम अजितों में दो पुस्तके वित्रित की जाने लगी एक पुस्तक का नाम था कृष्ण तेरी गीता जलानी पड़ेगी और दूसरी पुस्तक का नाम था 19. सदी का लंपट महर्शी ये दोनों पुस्तके अनाम थी इसमें किसी लेखक या प्रकाशक का नाम तक नहीं था और इन दोनों पुस्तकों में भगवान श्री कृष्ण, हिंदु धर्म, इत्यादी पर बेहद अश्लील, बेहद जिनोनी बाते लिखी गए थी और इन पुस्तकों में तमाम देवी देवताओं के बाद इतने बेहद रेखाचितर रेखाटे गए थे जिसे हिंदु अगर देख लेता तो उसका खून खौल के उठ जाता और धीरे धीरे ये दोनों पुस्तके भारत की हर एक मस्जितव में विद्रित की जाने लगी ये बाद जब गांधी तक पहुँची तो गांधी ने इसे अभिवेक्ती की स्वतन्तता बता कर गौन कर दिया और कहा कि भारत में सब को अपने अपने विचार रखने का अपने अपनी बातों को रखने का पूर्ण अधिकार है फिर एक दिन अचानक 1923 में लाहोर स्थित राजपल प्रकाशक के मालिक माहाशे राजपल जी ने एक पुस्तक प्रकाशित की जिसका नाम था रंगीला रसूल उस पुस्तक के लेखक का नाम गुप्त रखा गया था और लेखक की जगा लिखा गया था दूद का दूद और पानी का पानी हाला कि उस पुस्तक में असली लेखक पंडिक चम्पू पती थे जो इसलाम के जाने माने विदवान थे और सबसे अच्छी बात ये थी कि उस पुस्तक में कोई भी जूट नहीं था बलकि तमाम सबूतों के साथ भकाइदा आयात नम्मर, हदीस नम्मर, इत्यादी देकर कहीं बाते लिखी गई थी देड़ वर्षों तक रंगिला रसूल बिक्ता रहा पुरे भारत में कहीं कोई बवाल नहीं हुआ लेकिन एक दिन अचानक 24 मई 1924 को गांधी ने अपने समाचार पत्र यंग इंडिया में एक लंबा चोड़ा लेक लिखकर रंगिला रसूल पुस्तक की खूब निंदा करी औ पर केवल तीन वर्षों में पांच बार हमले हुए लेकिन गांधी ने एक बार भी हमले की निंदा नहीं की थी मज़े की बात ये है कि कुछ मुस्लिम विद्वानों ने उस पुस्तक रंगिला रसूल का मामला लोहार उच्चन नयायले यानि के हाइकोट में दायर किया हाइकोट ने चार इसलामिक विद्वानों को नयायला में खड़ा करके उनसे पूछा कि उस पुस्तक में ऐसी कौन सी पंक्ती है जो सही नहीं आप स्वयम बता दीजी चारो इसलामिक विद्वान इस बात पर पूरी तरह से समत है कि इस पुस्तक में कोई गलत बात नहीं लिखी गई फिर लहोर उच्छे ल्याने ने महाशे राजपाल जी पर मुकदमा खारिच कर दिया और उन्हें बाइज़त बरी कर दिया फिर उसके बाद 30 अगस्त 1924 को गांधी ने यंग इंडिया समाचार पत्र में एक और भड़काने वाला लेक लिखा और इस लेक में उन्होंने इशारो इशारो में ऐसा लिखा था कि जब व्यक्ति को न्याईलय से नहीं मिले तब उससे अपने आप प्रयास करके न्याई लेलना चाहिए उसके बाद महाशे राजपाल जी के उपर दो बार और हमले का प्रयास हुआ और अंत में 6 अपरील 1929 का हमला जानलेवा साबित हुआ जिसमें मोहमद इल्म दिन नामक एक युवक ने गदा से महाशे राजपाल जी के उपर कई बारवार किये जिन से उनकी मौत हो गई थी जिस दिन उनकी हत्या हुई उसके 4 दिन बाद गांधी लहौर में थे लेकिन गांधी महाशे राजपाल जी के घर पर शोग प्रकट करने नहीं गए और नाहीं अपने किसी संपाद कियम में महाशे राजपाल जी की हत्या के निंदा की उसके बाद अंग्रेजों ने मुकदमा चलाकर मात्र छे महिनों में माशे राजपाल जी के हत्यारे इल्म दिल को फांसी सुना दी और वो भी इसलिए कि देश में हिंदू समाज जो था वो पूरी तरह से उबल रहा था और अंग्रेजों को लगा यदि उन्होंने जल्दी से फांसी नहीं दी तब अंग्रेजी शासन भी बरखास्त हो जाएगा खत्रे में आ जाएगा उसके बाद 4 जून 1929 को गांधी ने अंग्रेज वोइस रोइस को चिट्टी लिखकर माशे राजपाल जी के हत्यारे की फांसी की सजा को माफ करने की अनुरोध किया था और इसके अगले ही दिन अपने समाचार पत्र यंग इंडिया में एक लेक लिखते हुए जिसमें गांधी नी ये साबित करने का प्रेट में किया था कि हत्यारा तो निर्दोश है नादान है क्योंकि उसे अपने मजभब का अपमान सहन नहीं हुआ और उसने गुस्से में आकर ये हत्या करने का निर्ने ले लिया दूसरी तरफ तब तक के जाने माने बैरिस्टर मुहमादेली जिन्ना ने भी लहोर हाई कोट के अंदर बकाइदा एक बैरिस्टर की हैस्यत से इस मुकद्दम में पैरवी करते हुए कहा था कि अपरादी मात्र 19 वर्ष का लड़का है लेकिन इसने जो अपराद किया हो बहुती बड़ा जगन्ना अपराद है इसके अपराद को कम नहीं समझा जा सकता लेकिन इसके आयू को देखते हुए इसकी फांसी को सजा को उम्र कैद में बदल देना चाहिए या फिर इसे काले पाने में जेल में भेज देना चाहिए लेकिन अंग्रेजों ने 31 अक्टूबर 1929 को महाशेर राजपाल जी के हत्यारे मुहम्मद इल्म दिन को लहोर जेल में फासी पर चड़ा दिया था बापू, तुम्हारा इंसा का पाट एक तरफा था